बड़ी हैरानी है कि देश की सबसे स्मार्ट पुलिस ये नहीं देख पाती कि एक कार ने एक लड़की को 12 किलोमेटर तक घसीटा भारप की शक्ति के केंदर में मौजूत राजधानी की पुलिस नहीं देख पाती कि एक घंटे से ज्यादा वक्त तक कार के नीचे शरीर की हटी तूटने तक कपड़े फटचाने तक घसीटती गई तारीख 29 दिसंबर 2022 मौका था दिल्ली वालों को नए साल के जश्न पर सुरक्षा का भरोसा देना दिल्ली पुलिस के एक नहीं चार-चार स्पेशल सीपी भरोसे का दावा करने आए जो डेली के सिटिजन्स का जो सेलिब्रेशन का जो एक बोनाफाइड डोमेन है उसको हम लोग पूरी तरह से फैसिलिटेट करेंगे लेकिन दिल्ली पुलिस के तरफ से सुरक्षा के दावे दो दिन के भी तक उचल दिये गए घिसट गए घिसट घिसट कर दम तोड़ दिये जब दिल्ली में अपने घर की कलौती कमाने वाली 20 साल की बेटी को इस परिवार ने खो दिया क्योंकि दिल्ली पुलिस दावों का दम भर कर सनाटा खीचगर सो गई दिल्ली पुलिस के चार स्पेशल सीपी जो दावे दिल्ली की जनता को सुरक्षित नया साल मनाने के नाम पर दे गए वो 48 घंटे भी भारत की राजधानी दिल्ली की सडकों पर टिक नहीं पाये नया साल का जश्न मनाती दिल्ली में 31 दिसंबर की राट घर लोटती बेटी को पांच कार सवारों ने 10 से 12 किलोमीटर तक घसीटा लेकिन एक पुलिस वाला भी देख नहीं पाया जबकि दावा था हजारों पुलिस कर्मी सडक पर मवजूद है दिल्ली पुलिस का दावा नमबर दो जो 12 किलोमीटर तक सडक पर घिसते हुए दम तोड़ देता है पुलिस का जो डिपलॉयमेंट है एक्रोस देली वो साड़े सोलह हजार से ज़्यादा का होगा उसके अलावा हजार से ज़्यादा ट्राफिक पुलिस का डिपलॉयमेंट होगा और बीस कंपनी से ज़्यादा जो आउटसाइड फोर्स है में मकसद है वो है कि जो डेली सिटिजन्स है वो निव यर को एक बहतर तरीके से फैसिलिटेटेड तरीके से उसको मना पाए कहां थे वो 16,500 पुलिस वाले 1000 से ज़्यादा ट्राफिक पुलिस वाले 20 कंपनी से ज़्यादा आउटसाइड फोर्स वाले अगर थे तो फिर क्यों नहीं एक पुलिस वाले ने नहीं देखा इस का से स्कूटी से घर लोटती बच्ची को टक कर मारते क्यों नहीं एक घंटे से ज़्यादा कार से घसीटी जाती बेटी किसी पुलिस कर्मी को नजार आई 31 दिसंबर की रात दिल्ली पुलिस के कमिशनर संजय अरोडा खुद भी सड़क पर सुरक्षा इंतजाम की निगरानी करने आए शायद कमिशनर साहब के सड़क पर रहने तक सब कुछ चाक चौबंद दिखा दिया गया हूँ क्या पता कमिशनर की यूटर्न लेते ही खो गए दिल्ली के तीन थानों के बीच तैनाथ पुलिस वाले भी 29 दिसंबर को चार स्पेशल सीपी दिल्ली पुलिस के ये दावा भी करके गए थे लेकिन फिर कुछी घंटों बाद दिल्ली सड़क पर क्यों इस कार के नीचे महिला सुरक्षा के दावों को घिसकने और नुच ने दिया गया कहां थी धाई अजार महिला पुलिस कर्मियों की पल्टन जो देश की राजधानी में नहीं देख पाई एक बेटी को कार के पहियों के नीचे अपने शरीर के चीथ़ड़े उड़ने तक घसिटते हुए बेटी के साथ पांच पांच लोगों ने गलत काम करा मेरी बेटी के साथ मारा एक उटाय नंगी करके गलत काम करा और फिर उसको मारके गाड़ी के नीचे घसिटा है कि अभी तक साफ नहीं कि बेटी के साफ किस हद तक जगन्य अपरात किया गया लेकिन जितना कुछ अभी सामने उससे दिल्ली की जनता में गुस्सा क्योंकि एक बेटी मार दी गई शायद जिसने दिल्ली के चार-चार सीपी के मुह से अपनी सुरक्षा के लिए दावे सुन कि ट्रैफिक पुलीस और लोकल पुलीस क्योंकि जो निउएयर सेलिब्रेशन होता है इसमें जो मुफ्मेंट है लोग जो गाडियों में चलते हैं उसको ध्यान में रखते हुए और जो बहुत तरह के पॉसिबल वायोलेशन सोते हैं कुल जो फोकस है वो यह फोकस है कि निउएर सेलिब्रेट करने का वो अच्छी तरीके से फैसिलिटेट हो मैं दिल्ली की सटखों पर महस कुछ घंटों के लिए था दिलीm हो कि पिकेट लगाकर सैक्लों पीसियार लगाकर सैक्लों मोटर साइकिल पर जवान नए साल पर दिल्ली वालों को सुरक्षा देंगे वहां एक कार से घसीटी जा रही बेटी को कोई एक फुलिस वाल आखिर कैसे नहीं देख पाया हर शिफ्ट में साठथ तीन सो से जादा पिकेट लगेंगे और साथ ही जो हमारे पी सीयर जो एम पीवीज का डिपलोई्मेंट है वो भी बारो सो से जदा होगा और मोटर साइकिल भी लगभग 2 हजार से जदा दो हजार चोहातर मोटर साइकिल पूरे दिल्ली में घश्त करें सवाल सीधा सा, साड़े 16,000 पुलिस वाले, 1000 से ज्यादा ट्रैफिक पुलिस वाले, 20 कंपनी आउटसाइट फोर्स, महिला सुरक्षा का फोकस, 2500 से ज्यादा महिला पुलिस कर्मी, हर शिफ्ट में साड़े 300 से ज्यादा पिकेट, 1200 से ज्यादा पीसियार, गश्ट पर 2074, मोटर का शाव मिला, नया साल का वक्ता, सड़क पर है भी पुलिस डिप्लाइमेंट होता है, तो ऐसा कैसे हो गया, कि जो गाड़ी है, गाड़ी से जो लड़की की बॉड़ी हो, ड्रैग होकर जा रही थी, और पुलिस को नहीं पता चला, जो CCTV फोटेज में दिख रहा है, उसमें विक्टिम गाड़ी के बिल्कुल नीचे थी, अगर कहीं बॉनेट पे या कहीं पीछे ड्रैग हो रही होती, तो साइद आसानी से नोटिस में आ सकते थी, लेकिन अनफोर्सनेटली ऐसा था नहीं सुनकर दुख होता है पुलिस के इस बयान पर, जो अपनी नाकामियों पर ये कहकर परदा डालते हैं, कि पीडित बेटी कार के नीचे लटकी थी, तो पता नहीं चला, उपर होती, तो पुलिस वाले देख चाते, लापरवाई एक नहीं कई होई, जिसका नतीजा भी है, कि जिस देश में पुर्शों के मुकाबले पहले ही, बेटियों का घर से निकल कर बाहर काम करना आधा है, वो हिस्सा भी अब भायभीत है, ना भरोसा हो, सुन लीजी